क्या दुनिया के सारे मैप्स गलत हैं? हाँ, कैसे? चलिए हम जानते हैं। बट उससे पहले आज तक आप सभी को समझ लेना होगा कि आज तक जो है आपको फूल बनाया गया था, शायद आप बोल सकते हैं, जितने भी स्कूल से लेके कॉलेजेस से लेके गूगल मैप से लेके आप जितने भी मैप्स आज तक पढ़ते आए हैं वो है गलत। गलत क्यों है और क्या सही मैप है, ये जानेंगे हम आज के सेशन में। हेलो एवरीवन, मेरा नाम पिंकी है, मैं current affairs के सेशन यहाँ पर लेती हूँ और मैं स्वागत करती हूँ आप सभी का आज के सेशन में। शुरू करते हैं, बड़ा ही इंटरेस्टिंग सेशन रहने वाला है आज का, जैसा कि आप टॉपिक ही देख सकते हैं। तो सबसे पहले देख लीजिए ये, हाँ जी, सो ओके जी, ये जो है आपको यहाँ पर दिख रहा होगा मैप। आज तक हम इस मैप को पढ़ते आए हैं जो कि यहाँ पर आप देख सकते हैं, ये है ग्रीनलैंड वाला रीजन। ये आपको कितना बड़ा दिखाई दे रहा है, ठीक है। ये है आपका इंडिया वाला रीजन। इंडिया आपको इतना सा दिख रहा है, ग्रीनलैंड आपको इतना दिख रहा है। तो आपको लगेगा कि ग्रीनलैंड का जो साइज है, जो लैंडमास है, वो इंडिया से कम है, बट ऐसा नहीं है। ग्रीनलैंड जो है वो इंडिया से बहुत छोटा। आप देख सकते हैं कि अगर ये सही मैप होता तो ये जो ग्रीनलैंड है ये इंडिया में इस तरीके से फिट हो जाता, यानी इतना छोटा है। इवन अफ्रीका से तो ये वन टेंथ साइज का है। तो क्या आज तक हम गलत मैप पढ़ते आ रहे थे? बिल्कुल हम गलत मैप पढ़ते आ रहे थे। और इसका रीजन क्या है, चलिए समझते हैं फटाफट। ओके, सो आप यहां पर देख सकते हैं इन सारी चीजों की जो जड़ है वो है ये इंसान, ठीक है। Mercator जो है यहाँ पर नाम है इनका, आप यहाँ पर Mercator इनका नाम देख सकते हैं, ठीक है, Mercator इनका नाम है। ये इंसान जो है इसकी जड़ है। इन्होंने क्या किया, इन्होंने एक बार मैं फटाफट बता देती हूँ। ये मान लो एक पेपर है, एक सिलेंड्रिकल पेपर को इन्होंने इस तरीके से फोल्ड किया, जैसे यहाँ पर ये किया हुआ है, ठीक है, सिलेंड्रिकल को फोल्ड किया, ठीक है, और उसके बाद इसके बीच में ग्लोब डाल दिया, ठीक है, ग्लोब जो गोल होता है वो डाल दिया, राइट। अब यहां पर डालने के बाद ग्लोब पे जितने भी पॉइंट्स हैं ना, ये पेपर पे मार्क कर लिए, इस तरीके से पेपर पे मार्क कर लिए, ऐसे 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 पेपर पे मार्क कर लिए, और फिर इस पेपर को खोल दिया, ठीक है। इस पेपर पे खोलने के बाद इसको लगा कि ये हो गया जी वर्ल्ड मैप, पर इसमें बहुत, इस एक्सपेरिमेंट में बहुत बड़ी प्रॉब्लम थी। खोला कैसे वो दिखा देते हैं, इस तरीके से जो है यहां पर, हाँ जी, तो यहाँ पर जो है उस मैप को खोल दिया। बट यहाँ पर सबसे खोलने के बाद सबसे बड़ी जो प्रॉब्लम थी वो ये थी कि इस मैप में जो इक्वेटर वाली कंट्रीज हैं, यानी इक्वेटर के जो पास वाली कंट्रीज हैं, उन कंट्रीज का साइज जो है यहाँ पर आप देख सकते हैं, जब इन्होंने खोला तो इक्वेटर के पास वाली कंट्रीज का साइज छोटा और इक्वेटर के दूर वाली कंट्रीज का साइज बहुत बड़ा दिखाई देने लगा, ठीक है। यानी यहाँ पर लैंड मास में बहुत बड़ा डिफरेंस आ गया, ठीक है। सो ये था इनके एक्सपेरिमेंट की एक गलती जो कि आज हम, आज तक हम पढ़ते आ रहे हैं, स्कूल और कॉलेजेस में हमने यही पढ़ा है। ऐसी बहुत सारी कंट्रीज हैं जो स्पेशली जो ऊपर है, इक्वेटर से दूर है, उनका साइज हमें बड़ा दिखता है, इक्वेटर के पास वाली कंट्रीज हमें छोटी दिखती हैं। बहुत सारे साइंटिस्ट और बहुत सारे लोगों का तो ये भी कहना है कि ये वेस्टर्न सुप्रीमेसी की एक चाल है कि वो अपनी कंट्रीज को बड़ा दिखाना चाहते हैं, क्योंकि आपको पता है यूएस वगैरह सब ऊपर ही है, तो ये वेस्टर्न सुप्रीमेसी की एक चाल है। खैर एनीवेज हम उसमें नहीं जाएंगे, बट डेफिनेटली अब क्वेश्चन ये आता है कि क्या कोई सही मैप नहीं है? सही मैप बिल्कुल है। सही मैप का आ, हम ये नहीं बोल सकते कि एग्जैक्टली सही मैप है, बट बहुत हद तक एक सही मैप है, जिस मैप का नाम है गॉल पीटर्स मैप, जिसमें आप देख सकते हैं कि ये जो आपको छोटा सा पोर्शन दिख रहा है ना, ये ग्रीनलैंड का पोर्शन है, ठीक है, और ये कितना छोटा है। वहीं मर्केटर्स में ग्रीनलैंड इतना बड़ा है, तो आप डिफरेंस देख रहे हो, ग्रीनलैंड का एक्चुअल साइज वो है और Mercator ग्रीनलैंड को इतना बड़ा दिखाता है। ये हमने अफ्रीका से, अफ्रीका के साथ कंपेयर करके दिखाया हुआ है, ठीक है, तो आप समझ रहे हैं। तो कहीं ना कहीं बहुत हद तक सही मैप जो है वो है गॉल पीटर्स मैप, बट ये भी एक हद तक है, क्योंकि देखिए जब आप एक ग्लोब जो होता है, ठीक है, मैं आपको यहाँ पर दिखा देती हूँ, आपको समझना पड़ेगा, ठीक है, हंड्रेड परसेंट साइंटिस्ट की भी यहाँ पर गलती नहीं है, क्योंकि जब आप एक ग्लोब जो है, ठीक है, ग्लोब यानी ये एक थ्री डी स्ट्रक्चर है, जब एक ग्लोब को आप टू डी स्ट्रक्चर पे उतारने की कोशिश करते हो तो चेंजेस कुछ ना कुछ तो आते हैं। तो जब हम टू डी वाला मैप पढ़ते हैं ना, वो एग्जैक्टली सेम नहीं हो सकता है, सिमिलर हो सकता है, एग्जैक्ट सेम नहीं हो सकता है। तो आज से अगर आपको रेफर करना हो किसी कंट्री का साइज, तो एकदम करीब आप गॉल पीटर्स मैप से रेफर कर सकते हैं। बाकी एकदम एग्जैक्ट आपको लैंड मास, एग्जैक्ट साइज वगैरह जानना है तो ग्लोब ही आपका बेस्ट ऑप्शन है। हमेशा अपने रूम में इस तरीके से आप एक ग्लोब रख सकते हैं अगर आप इस तरीके की चीज़ों में इंटरेस्टेड हैं तो, ठीक है। I hope कि ये टॉपिक जो है आपको इंटरेस्टिंग लगा होगा। अगर लगा हो तो मुझे ज़रूर बताइएगा आप कमेंट सेक्शन में। और हाँ, मुझे ये भी बताइएगा कि ग्रीनलैंड जो है वो किसका पार्ट है, कौन सी कंट्री का पार्ट है ग्रीनलैंड, ये आपको मुझे बताना है। आज के लिए इतना ही। अगर आपको कोई और डाउट रह गया हो तो पिंकी current affairs Adda247, ये मेरा टेलीग्राम है, आप यहाँ पर मुझसे जुड़ सकते हैं। और 2023 में अगर आपको सिलेक्शन चाहिए तो आपके पास बहुत सारे इस बेहतरीन मौके हैं। कुछ भी आपको ज्वाइन करना हो वाई सिक्स सेवन फोर आप यूज़ करिए, जिससे आपको मैक्सिमम डिस्काउंट मिलेगा। Thank you so much, have a good time ahead, bye bye.